दो घंटा रहा होगा सर मतलब दो घंटे के अंदर।
सारे आंसर लिखने में डेढ़ से दो घंटा।
जी जी सर।
ओके, एक्चुअली जो आपके आंसर लिखे टू द पॉइंट लिखे हैं, बिल्कुल। हैंड राइटिंग बहुत अच्छी है, और जो ये लोग कहते हैं ना कि हिंदी में नंबर नहीं मिलते, तो हैंड राइटिंग के तो आपको प्लस नंबर मिलेंगे, पहला पॉइंट।
जी जी।
और दूसरा, आपको ना ईयर्स याद करने की बहुत ज़रूरत है।
जी हो गया था सर वो।
मतलब हाँ, होता है ऐसा, पहली बार है, चलेगा, कोई इशू नहीं है।
जी जी।
देखो वर्ड लिमिट का मुझे नहीं लगा कोई इशू है, ठीक है। आपके केस में वर्ड लिमिट का कोई इशू मुझे नहीं लगा है, और परफेक्ट आंसर लिखे हैं, मतलब लाइक पढ़कर लिखा है तो पता चल रहा है कि पॉइंट्स याद है, ऑलमोस्ट सही है, ठीक है।
जी जी। जी जी।
लेकिन थोड़ा सा हमें ये भी ध्यान देना है कि जहाँ हमें फैक्ट को ऐड करना है ना, वहाँ हमें करना पड़ेगा।
जी।
जैसे हमने यहाँ पर ये कहा था कि उन्होंने क्या किया है, तीन बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष रहे हैं, ओके सही है।
जी। जी जी।
तो आप यहाँ पर ऐड करो कि 1906 में स्वराज के बारे में भी ऑफिशियली सबसे पहले इन्होंने कहा था।
जी जी जी।
इंडियन नेशनल कांग्रेस का सेशन हुआ था 1906 का, उसमें भी। तो ये पॉइंट अगर आप ऐड करोगे तो उसे हैवी लगेगा आपका आंसर थोड़ा। ये सहायक गठबंधन, ये आपका 1898,
सेवेंटी नाइनटी ठीक है सर।
1798, सब्सिडरी अलायंस, लॉर्ड वेलेस्ली, बाकी सारे पॉइंट्स तो ऑलमोस्ट गुड थे, बट लेकिन ये थोड़ा सा एक रह गया इसमें, ये वाला, इसकी वजह से आपके नंबर कटे, बाकी ऑलमोस्ट सारे ऐड किए आपने।
जी
दूसरा आप एक चीज़ और कर सकते हो यहाँ पर कि सिग्नेटरी स्टेट्स ऐड कर सकते हो कि किसने किसने जो है वो साइन किया है, वो चीज़ आपको बतानी पड़ेगी।
जी सर। जी सर।
और एक, एक वे और है इसको लिखने का, जैसे ये सहायक अगर हम बात करें सब्सिडरी अलायंस की, तो उसको लिखने का एक तरीका और भी है।
जी जी सर ये
आप इसको डिवाइड कर सकते हो इस तरह से, एक साइड पे लिख सकते हो कि जो साइन कर रहा है स्टेट, यानी कि हमारी इंडियन स्टेट जो साइन कर रही है उसके लिए क्या कंडीशंस है और ब्रिटिशर्स के लिए क्या कंडीशन है, और फिर उसके बाद कंक्लूड कर दो।
जी सर। जी सर।
कंक्लूजन में बता दो कि विदाउट एनी वॉर ही जो है वो स्टेट्स को एनेक्स कर लिया गया था।
जी जी।
और इसके रिगार्डिंग ये कहा भी जाता है कि जब वेलेस्ली भारत में आया था तो उस टाइम पे तीनों जो प्रेसिडेंसी थी, बॉम्बे, बंगाल और मद्रास, इन तीनों के बीच में कोई भी कनेक्शन नहीं था लैंड के थ्रू, लेकिन वेलेस्ली ने सब्सिडरी अलायंस के थ्रू जो है वो सबसे जो है वो साइन करवा के मैक्सिमम स्टेट से साइन करवा दिया था और तीनों के बीच में लैंड रूट के थ्रू कनेक्शन बना दिया था।
जी जी हाँ जी। हाँ जी हाँ जी ठीक है सर।
सबसे पहले किसने साइन की थी वो बताना जरूरी है, उससे क्या इफेक्टिव लगेगा आंसर।
हैदराबाद।
जी हाँ।
हैदराबाद ने 1798 में।
98।
हाँ, लॉर्ड कॉर्नवालिस के टाइम पे हुए इंपॉर्टेंट इवेंट्स, ठीक है।
नाइन्टी एट।
लॉर्ड कॉर्नवालिस, मुझे लगा ये बहुत अच्छा लिखा है और मैंने इसमें वर्ड काउंट किए हैं, आपको पता 48 वर्ड्स है इसमें।
हाँ जी सर। हाँ हाँ जी सर मुझे मिल नहीं रहे थे सर।
इसमें एक लाइन और रहेगी, अब वो लाइन मिल नहीं रही थी, वो लाइन इसमें से ही थी। जैसा आपने लिखा ना Lord Cornwallis came to India, governor general आए, बंगाल के गवर्नर जनरल बने, ठीक है।
हाँ जी सर।
इनके टाइम पे 1793 में जो है वो कॉर्नवालिस कोड बनाया गया।
हाँ जी सर।
ठीक है, तथा ये जो जुडिशरी में उन्होंने सुधार किए, न्यायिक सुधार किए, लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय में तृतीय आंग्लो जो है वो मैसूर वॉर हुआ, ठीक है।
जी जी सर। जी रिफॉर्म्स जी जी। मैसूर जी सर।
फिर उसके बाद यहाँ पर आप एक पॉइंट और लिख दो कि ये ऐसी वॉर है जिसको कॉर्नवालिस ने खुद लीड किया था,
ओके सर ठीक है सर।
ये खुद गए थे इसमें, एक पॉइंट ये ऐड हो गया। फिर आप ऊपर लिखो यहाँ पर सबसे लास्ट में, या यहाँ पर आप जब आप जहाँ आपने लिखा ना कि यूरोपियनाइजेशन, यहाँ आप लिख दो कि father of Indian civil services,
हाँ जी sir. Yes वो लाइन ऐड हो सकती
Cornwallis को father of Indian civil services भी कहा जाता है, तो वो चीज़ भी आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं।
जी जी जी।
फिर वो पूरे हो जाने थे सिक्सटी वर्ड, बट लेकिन मुझे खुशी है कि पहली बार में वर्ड लिमिट के ऊपर बहुत अच्छा जो है वो कंट्रोल किया है।
हाँ जी।
उसके बाद नेक्स्ट है अठारहवीं सदी वाला जो आपने लिखा है, उपनिवेश वाला, ये इंडस्ट्रियलिज्म वाला इंट्रोडक्शन बहुत अच्छी है, थोड़ी लंबी लग रही थी इंट्रोडक्शन बट लेकिन कंफर्टेबल है, मुझे लगता है कि अच्छी लिखी है पहली टाइम में और इम्प्रेसिव है।
जी।
और जैसे अब आपको एक चीज़ और सीखनी पड़ेगी, जैसा मैं संजय सर को भी बता रहा था, जैसे आपने यहाँ पर लिखा कि मैक्सिमम रेवेन्यू, अत्यधिक जो है वो राजस्व जो है वो वसूला जा रहा है, तो यहाँ पर आप जो है ना परमानेंट सेटलमेंट का एग्जाम्पल लिखो।
जी जी सर। जी sir example।
For example for for example under permanent settlement Bengal और बिहार से जो है मैक्सिमम रेवेन्यू जो है वो एक्सट्रैक्ट कर ले रहे थे।
जी जी। हाँ जी सर ठीक है।
फिर यहाँ पर अधिकारियों तथा पूंजीपतियों के भ्रष्टाचार, जो उन्होंने भ्रष्टाचार फैला रखा था उसकी वजह से जो है वो किसानों का, यहाँ पर आप मनी लेंडर का लिखो, लोन बर्डन लिखो इसके ऊपर कि फॉर एग्जांपल क्लस्टर्स ऑफ जो मनी लेंडर जो थे वो जो है वो जमींदारों की या फार्मर से जो है वो जमीन भी लेकर जा रहे थे, घर भी उनके चले जा रहे थे।
जी सर ठीक है। हाँ जी सर।
कैश क्रॉप वाला सूखा पड़ा बहुत अच्छा है, मतलब ठीक है, लेकिन आप लिखो यहाँ पर कि कैश क्रॉप्स में जो है वो फोकस कर रहे थे ज़्यादा रेदर देन फूड क्रॉप्स, तो उसकी वजह से जब फूड क्रॉप्स ही नहीं होगी तो अनाज नहीं होगा, जब अनाज नहीं होगा तो फिर फेमाइन तो आएगी आएगी।
जी सर। जी हाँ जी सर।
बाकी कंक्लूजन अच्छा है और इंट्रोडक्शन और कंक्लूजन में कोई दिक्कत नहीं है, ख़राब मत होने देना।
जी सर। जी सर ठीक है।
ये वाला तो बहुत अच्छा लिखा है, चार नंबर मिले हैं और आप ही को मिले नहीं, मतलब चार वाला तो नहीं था ये, मतलब आठ नंबर का है, लेकिन मैंने इसमें आपको आधे नंबर इसलिए दिया क्योंकि पॉइंट्स आपने सारे अच्छे लिखे हैं।
जी सर।
बस जस्ट आपको ऐड करना है एग्जाम्पल्स को साथ में, और एग्जाम्पल्स में भी पता क्या ऐड होने थे यहाँ पर, जैसे विद्रोह के कारण नहीं, विद्रोह ऐड होना था, मतलब जो रिवोल्ट हुआ है, जैसे फॉर एग्जाम्पल की पबना रिवोल्ट है, तो वो क्यों हुआ, उसका कारण आपने लिखा हुआ है कि ये कारण था, लेकिन आपको बताना है कि for example Pabna revolt, for example Santhal uprising, या फॉर एग्जाम्पल पॉलीगार रिवोल्ट।
जी सर। जी जी सर। जी सर।
पॉलीगार भी तो अनएम्प्लॉयड हो गए थे ना, पहले वो उड़ीसा के पास काम करते थे, फिर अनएम्प्लॉयड हो गए थे, तो वो पॉइंट्स आपको यहाँ पर लिखने हैं, उससे आपको जो है वो आपका आंसर जो है वो एनरिच लगेगा और नंबर मिलेंगे।
जी जी सर।
ठीक है सर।
और ये बाकी सही है। और ये जो आपका ये वाला अठारह सत्तावन का ये भी आंसर, इसकी इंट्रोडक्शन देखो, इंट्रोडक्शन आपने हर जगह लिखी है। अच्छा, उसके बाद यहाँ पर, यहाँ मैंने कहा है कि भारत भारतीय शासकों को उत्तराधिकारी तथा में शासन तथा हस्तक्षेप ना करने के कारण आश्वासन दिया गया।
जी सर।
अब यहाँ पर एक बात ध्यान रखना, ठीक है, इसमें जब आपने ये लिखा ना तो यहाँ आपने हिमाचल का, सर वो शमशेर सिंह ही है ना बुशहर का राजा,
जी, जी।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ, रामपुर बुशहर।
हाँ, तो ये ये चीज ना सर करते थे और ये मैंने सर से सीखा है।
जी, जी सर। रामपुर
आप इसमें एग्जाम एग्जाम्पल लिखते हैं हिमाचल का कि हिमाचल का बुशहर का राजा था, उसने रिवोल्ट के टाइम पे ब्रिटिशर्स को सपोर्ट नहीं किया, बट लेकिन ब्रिटिशर्स ने उसको पनिश नहीं किया।
जी सर। जी सर। जी सर।
तो इसका मतलब यही होगा कि उन्होंने, ब्रिटिश ने क्या किया, जो प्रिंसली स्टेट्स थे उनको सपोर्ट किया एक तरह से बाद में।
जी, जी, ठीक है सर।
ये एग्जाम्पल लिखते तो मुझे लगता है एग्जामिनर एक तो खुश हो जाता कि यार हिमाचल का भी इसने ऐड कर दिया इसमें। ये मल्टी डायमेंशनल अप्रोच बनानी पड़ेगी, बाकी सब ठीक है। शिक्षा वाला डाला तो यूनिवर्सिटीज डालनी चाहिए थी यहाँ पे, कलकत्ता यूनिवर्सिटी वगैरह वो। और सैनिकों वाला ये अच्छा है, ठीक है।
जी सर।
यहाँ पर आप डाटा ऐड कर सकते हो, जैसे फाइव रेशियो टू था ना,
तो हाँ जी।
जी सर।
फाइव रेशियो टू वो ऐड कर सकते हो यहाँ पे। ऑलमोस्ट गुड। थोड़ा सा मुझे यहाँ पर ये लगा है, वैसे ये बहुत अच्छा है, मतलब ये वाला जो आपने इसमें लिखा, लेकिन ना मेरे को इसमें लगा कि थोड़ी सी नेगेटिव सेंस लगी मुझे इसमें, मतलब इंट्रोडक्शन में आप इसको थोड़ा सा कनेक्ट करके डाल सकते हो, ठीक है, कि पहले ये बता दो अच्छा कि कुछ अच्छा हुआ, उसके बाद बता दो कि ये चैलेंजेस थे, फिर ये चैलेंजेस बनने थे सर्कल में, एक बटरफ्लाई वाला ये क्लाउड वाला डायग्राम बना के उसमें लिख देते कंडीशन क्या थी, फिर ये नेगेटिव चैलेंजेस और देन उसके बाद आगे फिर सही चलता।
जी सर। जी सर। जी, जी। जी।
आगे का आंसर बिल्कुल सही लिखा है।
ठीक है सर।
यहाँ पे भी आपने थोड़ा सा गलत लिखा है, eighteen twenty, nineteen twenty nine, eighteen twenty nine है, और साथ में आप यहाँ पर मिथुन स्कूल को भी ऐड कर सकते थे, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये फर्स्ट स्कूल है एक तरह से,
जी सर, ठीक है। जी सर। जी सर। जी, जी सर, ठीक है।
क्योंकि ये 1852 में ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने भी काफ़ी रोल प्ले किया है ना इसमें।
जी, जी सर।
हाँ जी, हाँ जी।
हाँ, और फिर उसके बाद एक चीज़ जो आपको और सीखनी है वो ये कि जब आप कंक्लूड करने लगोगे ना तो आपने यहाँ तक सारा कुछ बता दिया, ठीक है।
जी सर।
अब आपको ये बताना है कि नाइनटीन सेंचुरी में जितना भी कुछ हुआ उससे बेस प्रिपेयर हुआ फॉर फ्यूचर पार्टिसिपेशन वुमेन का फ्रीडम स्ट्रगल में।
जी सर। जी सर। जी सर, ठीक है।
तो वो कनेक्ट करके आप कहाँ पहुँच गए नाइनटीन नाइनटीन सेंचुरी से ट्वेंटी सेंचुरी में, क्योंकि मेन रोल तो वुमेन का ट्वेंटी सेंचुरी में है ना गांधी जी के टाइम में,
जी, जी। हाँ जी, हाँ जी।
वहाँ वो वहाँ पहुंचोगे, तो उसके लिए बेस प्रिपेयर कर दिया।
जी सर।
बाकी ऑलमोस्ट गुड, आपको रिव्यू मैंने कर दिया है सारा का सारा इसमें।
ठीक है। जी, जी सर।
कोई और डाउट?